अगर हम आगे बात करें बच्चो तो 17th illustration भी हमारे सामने यहाँ पर है बच्चो 17th illustration पेज नुमर 1.29 पर है और हमारे पास जो है दो पार्टनर है पवन हमारे पास है सावन का महिना पवन करे शूर और दूसरी है हमारे पास में पारूल पवन and पारूल are partners in a firm as per the partnership deed पवन is to get salary of rupees 30,000 per month जो पवन जी भाई साहब है ना income क्या पे करेंगे इनको salary पे करेंगे अच्छा कितनी salary पे करेंगे इनको salary पे करेंगे बच्चो 30,000 rupees per month की salary पे करेंगे अच्छी बात है इसके बात कह रहा है commission भी देंगे 10% before charging any commission तो वापस से जो इसमें formula लगेगा वो लगेगा rate upon 100 का बहुत simple सा concept है इसको commission भी देना है तो commission 10% का formula लगेगा तो लगेगा 10 upon 100 मैं इसको इस तरह से लिखता हूँ ताकि आपको problem ना आए इसके बाद में कह रहा है कि पारूल को भी salary मिलेगे 50,000 पर एनम इसकी salary न बच्चो वह है 50,000 पर एनम पूरे साल भर की annual salary इसकी जो है वह 50,000 है यह पर मंत नहीं है इसको लिखेंगे पर एनम है ना और इसके बाद में पारूल को जो है commission भी मिलेगा 8% of net profit after charging all the commissions अब वापे से इसमें after वाला वड़ा गिया तो यहाँ पर जो commission मिलेगा इसको मिलेगा 8 upon rate plus 100 मतलब 108 की हिसाब से हम उसके calculation करेंगे बच्चो आगे question में कह रहा है profit after partner salary profit after partner salary यानि जो profit इसने हमको देर खा है उसमें से हमने partner की salary less कर दी क्यों कर दी भाई वो तो हमको करना था तो वापस से add करेंगे और देखेंगे total net profit कितने का था और बोल रहा है but before charging any commission to any partner और अबे तक हमने उसमें से commission less नहीं किया thank you क्योंकि हमें वापस से add करने की जरुरत नहीं पड़ेंगे commission को वो कह रहा है 550,000 रुपीज का profit है तो जो net profit हमारे पास में बता रहा है वो बता रहा है 550,000 रुपीज का हमारे पास में net profit बता रहा है सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों इसको total profit निकालना पड़ेगा calculation of total net profit पहले वो निकालना पड़ेगा अब कैसे निकालेंगे 550 जो है वो तो इसने profit दे रखा है इसमें से salary less की थी इसने तो हम salary के वापस से add कर देंगे यहाँ पर देखेगा 30,000 पर मंत की salary पवन को मिल रही थी तो सालगर की बच्चों कितनी हो गई 12,3036 है न तो यह हो गया आपका 3,60,000 के salary इसकी हो गई और 50,000 के salary हम पारूल को पर एनम दे रहे थे तो वो ही हो गई उसने का इन दोनों को less करने के बाद 550 है तो बच्चों total ह हमारा net profit कितना होगा आई इसको add कर लेता है यहाँ पर 550 में add करेंगे 3,60,000 और add करेंगे 50,000 बच्चों तो आपके पास आएगा 9,60,000 रोपीस का total net profit हमें इससे मतलब है अब यह कह रहा है कि commission वगरा निकाल दो सबका तो आओ commission निकालते हैं बच्चों फिर से commission निकाल लेत हैं यहाँ पर जो पवन का commission है उपर लिखेंगे calculation है ना तरीके से काम करते हैं उपर लिखते है calculation of commission यह working note का पूरा हिससा चल रहा है इस समय अब इसके बाद में यहाँ पर अपन पवन की बात करते हैं पहले है ना तो पवन का जो commission होगा वो कितना होगा बच्चों 9,60,000 प पर कि net profit का निकाल दो तो कितना आएगा इसका 96,000 रोपीस का commission है वो किसका हो गया पवन का हो गया अब बच्चों पारूल का जो है हम लोग commission निकालेंगे यहाँ पर तो इसने मुला after charging all such commission तो 960 का profit था उस 960 के profit में से बच्चों पले तो इसका commission less करो पवन का 96,000 यह कितना remaining होगा आपके पास में उस remaining के उपर जो है हम लोग पारूल को commission देंगे तो 960 में से हम less करते हैं 10% commission तो यह आएगा 8,64,000 रोपीस के उपर हम पारूल का commission निकालेंगे तो कितना आएगा 8,64,000 इंटू करेंगे इसको 8 upon 8 108 से इसको अपन डिवाइड कर देंगे ब बच्चो तो यहाँ पे जो पारूल का जो commission है वो निकलेगा हमारे पास में इंटू 8 upon 108 तो यह आएगा 64,000 तो बच्चो हमारे पास में commission पारूल का आगया 64 और पवन का आगया 96,000 आगया बच्चो पूरा question आपके सामने है और इसके अलावा इसमें salary वगर है तो हमें काम क समझ में आ जाएगी बच्चो आपके बार short में इसको बना रहा हूँ मैं हलांकि exam में ऐसा बना सकते है उसके marks नहीं करते है यहाँ पर और यहाँ पर हमने जो है यहाँ आ जाएगा आपका particulars date के column के इसमें कोई खास importance नहीं होती बच्चो पर्टिक्लर्स अमांट उपर नाम लिख दीजेगा इसका P&L appropriation account आप जानते हैं कि यह debit होता है यानि expense side होती है यह होता है credit यानि income side होती है अब आपको दिमाग में छटना शुरू हो गया होगा कि यह income side है यह expense side है जिसका भी account बना रहे है उसके point of view सोचना है कि उसको profit हो loss हो रहा है expense हो रहा है कि income हो रहा है अगर profit हुआ या income हुई तो इधर दिखाना है अगर loss या expense हुआ तो इधर दिखाना है बहुत simple से concept बच्चों आप सभी लोग जानते हैं बच्चों कि यहाँ पर जो सबसे पहले क्या आता है यहाँ पर आता है by net profit और बच्चों वो कितन उसी है क्या interest on capital नहीं है क्या यहां पर salary है क्या हाँ जी यहां पर salary है और salary है पवन की तो पवन's salary यहां लिख देंगे पवन के salary तो बच्चों पवन के salary जो है पीछे हमने question पुरा बनाया था वहां देख लेते हैं तो यहां पर जो पवन के salary है वो थी 30,000 पर मन्त यानि साल salary की कितनी हो गई 30,60,000 रुपय की साल भर की salary हमने यहां पर आई थी और इसकी होगी 50,000 तो हम यहां लिखेंगे 360 salary है वो हो गई हमारे पास पर यहां पर पवन्जी भाई साब की और जो पारुल देवी है पारुल देवी उसकी salary जो है यहां पर वह बच्चों 50,000 पर लिखना पूरा पवन, short में कुछ नहीं लिखना मैं जो लिख रहा हूं वो बोल रहा हूं ताकि आपको confusion नहीं हो लेकिन आप short में कुछ नहीं लिखेंगे नाम पूरा लिखकर आएंगे exam में ठीक है बच्चों तो पवन का commission था वो आया था कितना इवार देख लेते है पवन का commission आया था 96,000 रुपीज का तो यहां पर लिख देंगे 96,000 और इसके बाद में जो पारूल का commission आया था बच्चों तो यहां लिख देंगे पारूल कमिशन वो कितना आया था 64,000 रुपीज अभी मैंने पीछे calculation कीते देखिए यह रह 64,000 अमौंट उसका commission आया था ब टू पवन्स कैपिटल टू पारूल्स कैपिटल टू मत लगा नहीं यहां पर क्या करेंगे टूटल लगा लो यह कितना होगा 960 होगा टूटल मिला के यह भी 960 होगा इस 960 में से पूरा less कर लो बच्चो तो कितना आएगा 960 मैनस करेंगे 360 मैनस करेंगे 50,000 मैनस करेंगे 96,000 मैनस करेंगे 64,000 बच्चो तो यह remaining profit आएगा आपके पास में 3,90,000 रुपीज का बच्चो क्या इनने बताया है क्या कि इनका आपस में profit sharing ratio क्या है कह नहीं भी नहीं बता रखा तो मैं इसको equally यहाप पर divide कर दूँगा तो इसके पास जाएगा 1,95,000 बच्चो और इसके पास भी जाएगा 1,95,000 और इसको यहाँ पर दिखा देजेगा यह आपका example number 17th complete हो गया बच्चो कर दो